Hello guys, welcome to my channel tarot and you. This is Manisha. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए रीडिंग लेके आई हूँ। आपके पर्सन आज रात आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या है उनकी वर्तमान भावनाएँ। मेल फीमेल सबके लिए रीडिंग होने वाली है। आप अपने पर्सन का नाम लें, जिस भी पर्सन के बारे में आप जानना चाहते हैं, मैं देख के बताऊंगी इस वक्त वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। आज रात वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। आज की रीडिंग का टॉपिक यही होने वाला है। देखिए, आपके पर्सन अभी इस वक्त यही सोच रहे हैं कि वो आपकी लाइफ में वापस आना तो चाहते हैं, बट डर रहे हैं कांटेक्ट करने के लिए। देखेंगे वो क्यों डर रहे हैं, क्या है डर, आपको कांटेक्ट क्यों नहीं कर सकते हैं, हम tarot से भी जानेंगे। अभी मैं हैंड रिटन मैसेज ले रही हूँ, इसको और ज़्यादा डिटेल में देखेंगे किस बात का डर है आपके पर्सन को। I can't handle your words. देखिए, वो आपके गुस्से से डर रहे हैं, उनको लगता है आप गुस्से में उनको कुछ बातें सुना देंगे जिसकी वजह से वो हर्ट हो सकते हैं, वो परेशान हो सकते हैं। इस वजह से भी यहाँ पे दिख रहा है कि वो आपके साथ कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं। उनको भी पता है कि हाँ, उन्होंने आपकी फीलिंग्स को हर्ट किया था, वो समझते हैं, बट अचानक से उनको हुआ, उनका इरादा आपकी फीलिंग्स को हर्ट करने का नहीं था। ऐसा आपके पर्सन इस वक्त आपके बारे में सोच रहे हैं। और चेक करते हैं आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं। उनको लगता है आपके साथ जन्मों जन्मों का रिश्ता है। आपके पर्सन आपके बारे में ये भी थॉट्स रख रहे हैं। वो आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं, वो आपके बिना सोचे बिना रह नहीं पाते हैं, ये मैसेज दे रहे हैं। कुछ भी कर लें लेकिन फिर भी उनको आपकी याद आ ही जाती है। आपका कंपैरिजन अगर वो किसी के साथ भी करते हैं तो उनको यही लगता है कि उनको आपके साथ ही रहना है। बीच बीच में वो ऐसा भी सोचते हैं कि बहुत कुछ उन्होंने रिलेशनशिप के लिए कर लिया, क्या फिर हम दोनों को दूरी बना के ही रखना चाहिए। मूव ऑन की भी एनर्जी यहाँ पे है। ये पर्सन कभी-कभी दुखी होके उनको लगता है कि उन्होंने इस रिश्ते में बहुत कुछ दिया है, अब इससे ज़्यादा वो नहीं दे सकते हैं, तो वो भी अभी उनको लगता है कि स्पेस दी जाए तो सही है।
स्पेस इसलिए भी चाहते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि वो हील हो जाए, वो बार बार आपको इस तरह से हर्ट ना करें, क्योंकि उन उनको भी ऐसा लगता है कि वो भी कभी ना कभी ऐसी हरकतें कर देते हैं जिसकी वजह से आप उनसे हर्ट हो जाते हैं। ये मैसेजेस यहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं आपके और आपके पर्सन के लिए, ठीक है। अब और ज़्यादा डिटेल में हम रीडिंग करेंगे, tarot के थ्रू भी देखते हैं आज रात आपके पर्सन इस रिलेशन के बारे में और क्या-क्या सोच रहे हैं। अब मैं tarot निकाल लेती हूँ, आप प्रे कर लें, आपकी एनर्जी से कनेक्ट करती हूँ मैं, और जो भी मैसेजेस होंगे मैं आपको मैसेजेस दूंगी। आपको क्या करना है, मेरी इस वीडियो को लाइक करना है ताकि आप भूले नहीं बाद में लाइक करना, इसलिए मैं आपको याद दिला रही हूँ। क्यों अफ्रेड है? सबसे पहले हमने कार्ड यही निकाला था कि वो आपसे डरते क्यों हैं। देखिए, वो इसलिए डरते हैं क्योंकि आप उनके साथ झगड़ते हैं, लड़ते हैं और उनको आप कुछ ऐसा बोल ना दो, क्योंकि उनको पता है कि आप उनको अब सज़ा देने वाले हो। वो ये बात समझ गए हैं कि आप अब ऐसे मूड में नहीं है कि वो कुछ भी आपके साथ कर जाएंगे, निकल जाएंगे। अब आप उनको सज़ा देने के मूड में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। इस बात का डर है कि आप उनको पनिश करने वाले हैं, आप उनको सज़ा देंगे, आप कुछ ऐसा एक्शन ले सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए सेकंड कार्ड भी निकला था कि वो आपके वर्ड्स हैंडल नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ ना कुछ आप उनको ऐसा बोलने वाले हैं कि उनको वो बात पिंच कर सकती है, चुभ सकती है। ये डर है जिस वजह से वो आपसे कांटेक्ट नहीं कर सकते। वो आना चाहते हैं वापस, बट ये बात सच्ची है, आप उनको कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, इस वजह से कभी-कभी वो सोचते हैं कि आपसे दूर रहा जाए। देखिए अगेन ये न्यू बिगिनिंग तो करना चाहते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होगा। साइन की अगर मैं बात करूं, जेमिना, लिब्रा, एक्वेरियस यहाँ पे साइन है, और यहाँ पे फायर साइन भी है, एरिस, लियो, सेजिटेरियस। <coughs> मैं जब भी रीडिंग करती हूँ मुझे खराश होने लग जाती है आजकल। <coughs> perosonal Reading भी कर रही होती हूँ किसी की, तब भी ऐसे होता है, ठीक है। वो आपको हर्ट नहीं करना चाहते थे, उन्होंने आपकी डिसरिस्पेक्ट की, आपको बहुत ज़्यादा गलत बोल दिया, बट वो आपको यही कहना चाहते हैं कि वो आपकी बहुत इज्जत करते हैं, क्योंकि लास्ट आर्गूमेंट जो हुए हैं उन्होंने शायद आपकी इंसल्ट की है, शायद नहीं डेफिनेटली इंसल्ट की है। ये बात आपके दिल पे लग चुकी है, आप ये बात अब भूल नहीं पा रहे हो, जिसकी वजह से आप दोनों नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में आए हो। अब ये इस पर्सन को यही कहना है कि वो आपकी बहुत इज्जत करते हैं, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, आप बहुत केयरिंग हैं। अब उनको आपकी वैल्यू समझ में आई है जब आपने उनसे दूरी बनाई है।
अब उनको ये है कि अब आप पीछे मुड़ के नहीं देख रहे हैं, अब आप उनको मना नहीं रहे हैं, आप अपने ऊपर ध्यान दे रहे हैं, आप पहले से ज़्यादा शाइन कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, हैप्पी दिखा रहे हैं। तो अब उस पर्सन को एहसास हो रहा है कि उन्होंने आपको हर्ट कर दिया था, इस वजह से ही आप उनसे अलग हो रहे हैं या दूर हो रहे हैं या ब्रेकअप चाहते हैं, आप अपनी लाइफ में मूव ऑन चाहते हैं। ये पर्सन वो समझ चुके हैं। अभी देखते हैं I think we have past life card यहाँ पे क्यों है, उनको ऐसा क्यों लगता है कि आपका उनके साथ पिछले जन्मों का रिश्ता है। चेक करते हैं। देखिए, उनको ऐसा लगता है पिछले जन्म में आप उनके हस्बैंड या वाइफ रहे हैं और बहुत अच्छी फैमिली थी, बहुत अबंडेंट फैमिली थी, ऐसा वो सोचते हैं। कहीं ना कहीं हो सकता है उन्होंने सपने में कुछ ऐसा देखा है कि आप दोनों पास्ट लाइफ में हस्बैंड वाइफ थे, परिवार था आपका, बच्चे थे, ऐसा उनको सपना आया है या कुछ आभास उनको हुआ है जिस वजह से वो ऐसा सोच रहे हैं कि आप दोनों का यहाँ पे पास्ट लाइफ कनेक्शन था। राशि यहाँ पे विर्गो भी है और इसके अलावा टॉरस कैप्रिकॉर्न भी है, बट विर्गो यहाँ पे ज्यादा है। नंबर यहाँ पे है थ्री, नंबर वन ज्यादा है, थ्री और वन। क्वीन ऑफ पेंटिकल बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड इसलिए है क्योंकि आप सेल्फ इंडिपेंडेंट हैं, आप अर्निंग कर रहे हैं या कोई जॉब कर रहे हैं, आप कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में सक्सेसफुल हैं। ये पर्सन वो सोचते हैं, इस वजह से वो और ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि आपको उनकी ज़रूरत नहीं, आपके पास वो सब कुछ है जिससे आप अच्छे से सर्वाइव कर सकते हैं, आप गुड लुकिंग है, आपको किसी चीज़ की कमी नहीं है। इस वजह से भी ये पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। अभी चेक करते हैं ये पर्सन क्या चीज़ें हील कर रहे हैं आपकी लाइफ, आप, अपनी लाइफ में, क्योंकि यहाँ पे ये कार्ड है कि वो हीलिंग कर रहे हैं, अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखते हैं क्या हील कर रहे हैं वो अपनी लाइफ में। देखिए, उनको अपने शब्द, वो जो बार बार आपको हर्ट कर देते हैं ना, क्योंकि ये पर्सन अब मुझे रिग्रेट में दिख रहे हैं, मतलब अपनी गलतियां इनको समझ में आई हैं कि हाँ इन्होंने गलती ऐसी कर दी है जिसकी वजह से अब ये रिश्ता ऐसे हालात में आ गया है कि कोई कांटेक्ट आप खुद उनके साथ नहीं करना चाहते, आप खुद उनसे बात नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि अब आप उनसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। अब आपने अपनी बाउंड्री बनाई है अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए, इस वजह से इनको एहसास हो गया है कि इन्होंने ये गलती की है, इनको अपने नेचर को बदलना है और ये अपने नेचर को हील कर रहे हैं ताकि ये बार-बार आपके साथ वो सब चीज़ें ना करें जो ये आज तक करते आए हैं। ये वो हील करना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि हम दोनों के बीच में जो भी आर्गुमेंट हुए हैं, जब तक उसकी यादें फीकी ना पड़ जाए, हमको थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रहना होगा। ये पर्सन ये भी इस वक्त सोच रहे हैं आज रात, ठीक है। यहाँ पे मैंने हर कार्ड्स को डिटेल में भी देख लिया है। एक और कार्ड है यहाँ पे कि ये पर्सन बार-बार दूर जाने के बारे में क्यों सोचते हैं।
ये बार बार आपको दूर, आपसे दूर जाने के बारे में क्यों सोचते हैं? क्यों इनको लगता है कि आप दोनों को अलग हो जाना चाहिए? क्योंकि इस तरह के थॉट्स भी इस पर्सन के मन में आ रहे हैं। बीच बीच में देखिए घमंड है तो आएगा ही। यहाँ पे एम्परर कार्ड आया है हमारे पास, एम्परर, और यहाँ पे है एम्प्रेस। पास्ट लाइफ में ये ऐसा ही सोचते हैं। सोलमेट की एनर्जी है, मतलब इस पर्सन को लगता है आप उनके सोलमेट हैं और इस वजह से ये सोचते हैं कि पुरानी बातें को छोड़ देते हैं, बट आप छोड़ना नहीं चाहते हैं क्योंकि इन्होंने बहुत बड़ी गलती की है और वो गलती ऐसी है इन्होंने पहले भी की है, आपने बहुत बार माफ़ किया है, आपने इनको समझाया भी है प्यार से, लेकिन फिर भी इन्होंने सुधरने की कोशिश नहीं की। इस वजह से अब आप खुद वो चीज़ें छोड़ नहीं रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप अपनी जिद छोड़ दें, इनको चुच्चू पुच्चू करें जो आप नहीं चाहते हैं और इनकी ईगो को सेटिस्फाई करें जो आप नहीं कर रहे हैं। ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा घमंडी है। इनको बीच बीच में अपने घमंड को ना ऐसे लगता है कि हाँ भी मुझे पैम्पर होना चाहिए, मैं गलत कर, मैंने गलती की, ठीक है, अंदर से तो है, लेकिन ऊपर से इस पर्सन ने अभी भी आपसे सॉरी नहीं बोला होगा क्योंकि ये पर्सन ऐसे ही हैं, सॉरी नहीं बोलते हैं। इन्होंने आपको सॉरी नहीं बोला है और आप भी अब मानने को तैयार नहीं हैं जब तक कि ये माफ़ी नहीं मांगते। आपने भी सोचा, लेकिन माफ़ी मांग भी लेंगे तो रिश्ता पहले जैसा हो या ना हो, इस बात को लेके भी आप अब कंफ्यूज हैं क्योंकि आपको भी नहीं पता कि आपको इस पर्सन को अब दोबारा मौका देना है। अगर मौका दिया भी तो किस हद तक देंगे, क्योंकि चीजें अब पहले जैसी नहीं होंगी। ये आपकी मुझे एनर्जी लगती है। तो इस पर्सन को ये लगता है कि ये सब चीजें अब छोड़ के फिर से एक हो जाना चाहिए, नहीं तो फिर ये चीजें अलग कर देंगी, क्योंकि अब आप सुनने को रेडी नहीं है। तो इस वजह से ये अपने घमंड की वजह से बीच-बीच में आपसे दूर रहने की कोशिश करते हैं, आपसे अलग रहने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आप इनको इंटरटेन नहीं कर रहे हो। आप इस पर्सन को आदत हो गई है कि आप हमेशा इनको चेस करो या इनको मनाओ, अब वो चीज़ें नहीं हो रही है इनके साथ। तो इनका घमंड है ना, जो ईगो है वो हर्ट होता है, और जब ईगो हर्ट होता है तो इनको यही होता है कि चलो दूर रहते हैं, इनको ये सोल्यूशन लगता है। आप जब इनको बात करते हैं या आपकी बात काटते हैं, आपकी बातों को, अ, डिटेल में बताते नहीं हैं, जवाब नहीं देते हैं, ये सब चीज़ें इन्होंने की है, बहुत बार की है, जिसकी वजह से ये रिलेशन खराब हुआ है। इस पर्सन को ये सब चीज़ें महसूस हो रही हैं जो भी मैंने आपको आज डिटेल में बताया है। रोमांस एंजल से भी देख लेते हैं आखिर आज रात ये पर्सन क्या सोचेंगे या सोच रहे हैं अभी। आज रात ये पर्सन क्या सोच रहे हैं।
देखिए अभी ना ये बहुत ज़्यादा इमोशनल अटैच्ड है आपके साथ, पेन में तो है, तकलीफ तो है इनको, आप बात नहीं कर रहे हैं तो दर्द तो होता है इनको। इनको दोबारा आपके साथ रहना है क्योंकि ये चाहते भी हैं वापस आना। तो अब उस तरह की ही एनर्जी यहाँ पे है। ये पर्सन ज़्यादा दिनों तक आपसे दूर नहीं रह पाएंगे, ये बात वो आपके बारे में सोच रहे हैं। अब दोनों के बीच में जो पल थे एक दूसरे के साथ आपने बिताए, इनको वो याद आ रहे हैं। बट ये सेपरेशन को लेके भी सोचते हैं कि बहुत टाइम हो गया आप दोनों ने एक दूसरे से बात नहीं की है, ये भी ये सोच रहे हैं। अब ये चीज़ें रियलाइज़ तो कर रहे हैं क्योंकि जितना जितना हम स्पेस देते हैं ना, जितना गैप होता है उतनी हमको गलतियां भी समझ में आती हैं। जैसे जैसे गुस्सा शांत हो रहा है तो ये आपको भी समझने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा नहीं है दूर है, बट फिर भी इनको लगता है कहीं ना कहीं कि आप गलत नहीं हैं। डिवाइन टाइमिंग का ये पर्सन को इंतज़ार है। देखिए थोड़ा सा वेट आपको करवाएंगी ये पर्सन इस वक्त कांटेक्ट करने में, यहाँ पे मुझे दिखता है कुछ दिन का आपको इंतज़ार करना होगा, और क्योंकि आप भी इनको माफ़ नहीं कर पा रहे हैं, आपको भी इनकी बातें याद आ रही हैं। तो एक दूसरे को यहाँ पे फॉरगिव और लर्निंग का लेसन सिखाया जा रहा है, कुछ सीखो और माफ़ करो, इस तरह के आप दोनों के बीच में बात चल रही है। यहाँ पे एंजल्स यूनिवर्स भी रोल प्ले कर रहा है, इस वजह से भी आप दोनों के बीच में सेपरेशन है, क्योंकि आपके एंजल भी चाहते हैं कि आप दोनों दूर रह के अपने ऊपर काम करो, अपनी गलतियों को सुधारो, ताकि बार-बार ऐसी गलतियां ना दोहराई जाएं आप दोनों के बीच में। अभी आप भी इस पर्सन को माफ़ तो नहीं कर पा रहे हैं, ये मुझे दिख रहा है। अभी मैंने एक्चुअली रीडिंग बंद कर दी थी, बट फिर भी मुझे लगा मेरी इंट्यूशन से इंट्यूशन हुई है मुझे कि मुझे और भी मैसेज देने हैं आपको, तो मैं वो मैसेज देती हूँ। <clears throat> आपको ओपन माइंड रहना है, ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स अपने मन में ना रखें, न्यूट्रल होके रखें, स्पेस रखें, थोड़ा सा स्पेस ज़रूर आपको देना है इस पर्सन को। अभी आप इनसे अभी कांटेक्ट ना करें जब तक कि वो सामने से कांटेक्ट नहीं कर लेते, ठीक है। ये पर्सन आपके साथ फ्लर्ट करना चाहते हैं, अभी भी हिदायत दे रहे हैं कि आपको भी ओपन माइंड होना चाहिए, आपकी भी गलतियां थी, ऐसा ये पर्सन सोच रहे हैं। काफ़ी कुछ इस पर्सन के मन में आता है। ये चाहते हैं आप इनको साथ कांटेक्ट करो, इनसे बात करने की कोशिश करें। ये पर्सन आपके मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं। रोमांटिक फीलिंग आज भी है इनकी आपके साथ, आज भी इनको प्यार है, आज भी आपको मिस तो कर रहे हैं इस वक्त, और काफ़ी रोमांटिक फीलिंग भी है। तो ये आपके मैसेज का ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं कि आप इनको मैसेज करें, बट अभी आपको थोड़ा सा स्पेस ही दीजिए, क्योंकि जब तक कि इनका घमंड टूट नहीं जाता है, क्योंकि अभी भी बीच में ईगो है इनका, अभी अब भी आ रहा है, तो थोड़ा सा और इंतज़ार ये पर्सन आपको करवाएंगे। <clears throat> बट आप पॉजिटिवली ही रहे, तब तक आप अपनी लाइफ में बिजी रहे, आप अच्छे काम करते रहें, अपने आप को खुश रखने के लिए क्या क्या कर सकते हैं, और मस्त मस्त स्टेटस डालना ना भूलें।
ठीक है, ताकि ये देखें आपको और जानें कि नहीं आप इनके बिना रह सकते हैं। इस चीज़ का एहसास दिलाना पार्टनर को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो लोग भी मुझे फॉलो कर रहे हैं इतने साल से, तो मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि हाँ, आपको खुद अपने पार्टनर को ये चीज़ों का एहसास दिलाना ज़रूरी है कि आप भी कुछ हो। रिस्पेक्ट तभी करते हैं पार्टनर, ठीक है। तो आप जो कर रहे हैं अपनी जगह पे बिल्कुल सही कर रहे हैं और ऐसे ही समझाया जा सकता है, चाहे ये मेल हैं चाहे ये फीमेल हैं। होप गाइज आपको ये मेरी रीडिंग आज की अच्छी लगी है। मैंने बताया है कि आज रात वो इस वक्त क्या सोच रहे हैं। मिलती हूँ मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो पे, बट लाइक ज़रूर करें गाइज, बिना लाइक किए मेरी वीडियो से स्किप नहीं करना है। शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।